इडियो हम इस पेसरी उन स्टूडेंट के लिए बना रहे हैं जो लोग अभी क्लास 11th का एक्जाम देके 12th में जाएंगे देखो भाई, सिंपल सा लॉजिक है, सिंपल सा फंडा है महनत करोगे तो अच्छा करोगे खाली सोचने से अच्छा नहीं करोगे बहुत सारा स्टूरेंट खाली सपना देखता है कि हमको जेई करना है जेई में एक्जाम देंगे, मेंस के एक्जाम देंगे पहला बार में ही 99% आयल राएंगे लेकिन महनत के नाम पे जीरू सोचने से काम नहीं चलता, अब महनत करो एक साल बीट चुका है तुम्हारा, देख चुके हो कितना महनत कियो हो, कितना कुछ कियो खुद से एक बर अपने आपको जज करो कौन-कौन सा चाप्टर तुम्हारा अच्छा है कौन-कौन सा चाप्टर अच्छा नहीं है कौन-कौन सा सब्जेक्ट में तुम पीछे जा रहे हो और कौन-कौन सा सब्जेक्ट अच्छा अब तुम्हारे पास जो बचा है वो बस एक ही साल बचा है अब इसी एक साल में जो करना है वो इसी एक साल में करना है अब तुम्हारा वापस एक साल मुर के आ नहीं सकता, बहुत लड़कियों के पीछे टाइम वेस्ट कर चुके हो, गर्फ्रेंड बनाने का पुसिस बहुत कर चुके हो, कोई फाइदा तो हुआ नहीं, अब थ्वासा परले भाई, परले पर लोगे ना जब अच्छे से, और ज साल में जो तुम वेस्ट की हो, पूरा एक साल का पीछले साल का भी महनत और टुवल्थ का भी महनत तुमको एक साल में करना है, एक्जाम जही का जहे हो जन्वली में ही होगा, मार्च महिना चर रहा है, तुम्हारे पास अगर देखा जाये, तो बचा है दस महिना, अब इस जही से प्रॉपर तरीके से प्लैनिंग करो, कि किस तहा से प्लैन किया जाए, कि 11 भी प्रॉपर हो जाए पूरा, और जो टुवल्थ चर रहा है, जो टुवल्थ में परहाई होगा, चाहे टूइसंस में हो, यह स्कूल में हो, उसको हम कैसे में रखे, और अच्छे-च्छे सवाल को कैसे बनाए, प्रॉपर समय आ गया है, प्रहाई को टाइम देने का 10 घंटा, quality of time जाद रखे, quantity of time कहने का मतरम हो गया, कि अगर आज घंटा पर रहे हैं, तो प्रॉपर आज घंटा आपका परहाई होना चाहिए ये नहीं कि 8 गंटा परहाई कर रहे हैं जिसमें 3 गंटा WhatsApp खोल के किसी से गप करते में पार या Cricket Mass देखते में पार रहे और विराट कोली का सेंशुली देखते में पार बिल्कुल भी नहीं भरी अब 8 गंटा पढ़ना है, 9 गंटा पढ़ना है प्रॉपर परहाई करना है, मुबाय से दूरी बना है अगर अच्छा करना है तो इन बातों को ध्यान में रखना होगा J-E examination तुम लोगों को पता है कि इंडिया के सबसे toughest examination में से एक होता सबसे toughest exam को अगर निकालना है तो तुमको सबसे tough बनना परेगा याद रखो tough exam को निकालने के लिए तुमको अपने आपको tough बनाना परेगा तुम अगर सोचोगे कि हम सब कुछ करे थोड़ा किसी से गब कर दे, किसी के साथ घुम ले जाके पठान मुभी भी देख ले थोड़ा परहाई भी कर दे, थोड़ा किसी रखी के साथ flirting भी कर दे तो भाई नहीं होने वादा है तुमको सब कुछ से अपना अपने चीजों को हटाना परेगा माईन को divert करके सब कुछ को परहाई में focus करना परेगा अपने माईन को अगर एक साल अच्छे से महनत कर लेते हो आठ से दस घंटा प्रॉपर परहाई कर लेते हो दिमाग में अगर PCM आना सुरू हो जाता है सपने में तब समझ लो कि तुम सही जा रहे हो अगर PCM तुम्हारे दिमाग में नहीं चलता है तो फिर तुम समझो कि सही तुम नहीं जा रहे हो जिस दिन तुम्हारे सपने में कोस्स आना सुरू हो जाए जिस दिन तुम चलते जलते दिमाग में कोस्स शॉल्व करना सुरू कर दो तुम उसी दिन समझ देना कि तुम जेए के लिए परफेक्ट कैंडिडेट बनते जा रहे हो अगर नहीं कर सकते हो तो फिर मस्ती में लाइफ को जीओ क्लियर कट बता रहा है अगर इतना आद घंटा दस घंटा नहीं दे सकते हो तो मस्ती में लाइफ जियो, जाओ, मस्त पठान देखो, अभी इंडिया का मैच चारा, मैच देखो, फिर IPL सुरू होगा, IPL का इंटर्टेन्मेंट उठाओ, मस्त इंज्वाई करो, और लाइफ को इंज्वाई करो, और अगर पढ़ना है, तो परो, एक चीज को अच्छे से चूज कर दे भाई, यह तुम लोग के लिए कहा जा रहा है, करोगे, तो बहुत में फिटेट रहोगे, नहीं करोगे, तो लाइफ इंज्वाई करोगे, that's it, thank you very much.